दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका हाइप क्लासेस में। मैं हूं शिवाजी। दोस्तों हम आज जो करने जा रहे हैं टॉपिक वह है आर्य समाज। हम लोग लगातार कर रहे हैं ब्रिटिश भारत में या 19वीं शताब्दी में जो भारत में सामाजिक धार्मिक सुधार आंदोलन हुए हैं, उन आंदोलनों को बारी बारी से हम लोग कर रहे हैं। हमने ब्रह्म समाज को समझा है, हमने प्रार्थना समाज को समझा है और उनके द्वारा जो समाज सुधार के प्रयास किए गए उन प्रयासों को भी समझा है। आज हम लोग बात करेंगे उसी कड़ी को आगे बढ़ाते हुए आर्य समाज के बारे में। और आर्य समाज की जब बात करेंगे हम लोग तो हमें दयानंद सरस्वती के बारे में बात करना होगा। एक बहुत महत्वपूर्ण यह यह संस्था रही है आर्य समाज। आज भी आप जानते हैं कि एक सम्मानित संस्था है, एक धार्मिक संस्था के रूप में स्थापित स्थापित हो चुकी है आर्य समाज। आर्य समाज का जो प्रयास रहा उन्नीसवीं शताब्दी में या ब्रिटिश भारत में भारत के सामाजिक व्यवस्था में बदलाव का, जो सामाजिक रूढ़िवादिता थी, जो धार्मिक रूढ़िवादिता थी, उसमें परिवर्तन का जो प्रयास किया गया, उसी प्रयास को आज आप समझेंगे। दोस्तों सवाल पूछे जाते हैं आर्य समाज से। आर्य समाज से आप देखेंगे तो जब इस चैप्टर से सवाल पूछा जाएगा तो आर्य समाज बहुत महत्वपूर्ण हो जाता है आपके लिए। रामकृष्ण परम रामकृष्ण मिशन महत्वपूर्ण हो जाता है, ब्रह्म समाज महत्वपूर्ण हो जाता है, प्रार्थना समाज महत्वपूर्ण हो जाता है। ये सब सवाल पूछे जाते हैं। कई बार संस्थापक के नाम पूछे जाते हैं, जो संबंधित व्यक्ति है इस समाज से उसके बारे में पूछे जाते हैं। उसके बाद कई बार मिलाने के लिए दे, दे, दे देगा आपको, कॉलम वन में दे देगा, सभी संस्थाओं का नाम दे देगा, प्रार्थना समाज, ब्रह्म समाज, आर्य समाज, फिर इधर संस्थापक का नाम दे देगा दूसरी तरफ, और फिर आपको मिलाना है। तो कुल मिलाकर आपको जो है ये सब याद रखना चाहिए। ऐसे भी आपको जानकारी के लिए भी पता होना चाहिए कि आखिर आर्य समाज ने क्या कुछ उस समय प्रयास किया था और किस तरह से आर्य समाज के जो प्रयास रहे थे वो बहुत हद तक सफल भी रहे और आज भी आर्य समाज एक प्रासंगिक संस्था बनी हुई है। तो आइए समझते हैं हम लोग आर्य समाज के बारे में थोड़ा बहुत जो महत्वपूर्ण है आपके परीक्षा के दृष्टिकोण से। 1875 ईस्वी में इसकी स्थापना होती है, दयानंद सरस्वती के द्वारा इसकी स्थापना होती है। कहां पर? बंबई में। तो ये तीनों ही महत्वपूर्ण बिंदु हैं। कब हुआ आर्य समाज की स्थापना, कब होती है? 1875 ईस्वी में। किसके द्वारा होता है? तो दयानंद सरस्वती के द्वारा होता है। और कहाँ होता है? तो बंबई में होता है। ये तीनों सवाल हैं, तीनों सवाल पूछे गए हैं, पूछे जा सकते हैं। 1877 ईस्वी में यानी कि इसके दो वर्ष बाद जो है इसका जो मुख्यालय है, आर्य समाज का जो मुख्यालय है, उसको शिफ्ट करके कहाँ स्थापित किया जाता है? लाहौर में। बंबई में स्थापना है और इसका जो मुख्यालय है उसको कहाँ शिफ्ट किया जाता है? लाहौर में शिफ्ट कर दिया जाता है। कब? दो वर्ष के बाद, यानी कि 1877 ईस्वी में। लाहौर बहुत महत्वपूर्ण है आर्य समाज के दृष्टिकोण से। जब हम डीएवी के बारे में बात करेंगे, डीएवी की स्थापना के बारे में, तो आपको पता चलेगा कि पहला जो डीएवी खोला गया था वह लाहौर में ही खोला गया था। उसको आगे हम लोग समझेंगे। फिलहाल आप देखिए इसका मुख्यालय लाहौर में स्थापित किया गया। दयानंद सरस्वती ने जो नारा दिया था वो दिया था वेदों की ओर लौटो।
इन्होंने नारा दिया था वेदों की ओर लौटो। महत्वपूर्ण है यह, परीक्षा के दृष्टिकोण से सवाल पूछे जाते हैं कि वेदों की ओर लौटो नारा किसने दिया था, तो दयानंद सरस्वती ने दिया था। यह सवाल आपसे ऐसे पूछा जाएगा कि वेदों पर सबसे अधिक बल किस संस्था ने दिया, तो आपका उत्तर क्या हो जाएगा? आर्य समाज हो जाएगा। उसमें ऑप्शन दिए रहेंगे आर्य समाज, ब्रह्म समाज और भी इस तरह से ऑप्शन दिए रहेंगे, लेकिन आपका जो उत्तर होगा सबसे अधिक बल अगर वेदों पर किसी ने दिया था तो वह दिया था आर्य समाज ने। और वेदों की ओर लौटो का जो नारा दिया था वो दिया था दयानंद सरस्वती ने। वेदों की ओर लौटो का नारा का क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि आप वेद में जो बातें कही गई है, जो धार्मिक और सामाजिक व्यवस्था वेद में दर्शाया गया है, उसका आप अनुपालन कीजिए, उसका आप पालन कीजिए। आर्य समाज का यह कथन था। उसके बाद के जो ग्रंथ लिखे गए, ब्राह्मण ग्रंथ लिखे गए, चाहे वो पुराण हो, चाहे बाकी जो महाकाव्य है या कोई भी धार्मिक ग्रंथ है, जो कि बाद में कर्मकांड में पर, कर्मकांड और मूर्ति पूजा पर बल देते हैं। कर्मकांड तो वेद में भी है, लेकिन मूर्ति पूजा पर बल नहीं है इतना। लेकिन बाद के जो धर्म ग्रंथ हैं हिंदू में, उसमें उसमें कर्मकांड के साथ साथ मूर्ति पूजा पर भी बहुत बल दिया गया है और धीरे धीरे जो रूढ़िवादिता है उसका भी प्रवेश हुआ है। तो जिसको इन्होंने जो कहा कि वेदों की ओर लौटो, यानी कि इनका कहना था कि जो मौलिकता है हिंदू धर्म की, जो मौलिकता है, जो मूल है वेद, वहां आप लौटिए और वैदिक विधि विधान से जो धार्मिक धार्मिक जो आचरण है वह करिए और अपने जीवन में इसको उतारिए। और उसके बाद के जो ग्रंथ लिखे गए हैं फिर उसका आप पालन मत कीजिए, क्योंकि वहाँ कहीं ना कहीं जो है वो रूढ़िवादिता और बहुत सारी ऐसी चीजें आ गई हैं जिसका पालन करके समाज बिखरेगा। तो इसका ये, इनका ये कहना था, आर्य समाज का, दयानंद सरस्वती का यह कहना था। पुराण जैसे धार्मिक ग्रंथों को इन्होंने नकार दिया। देखिए मैंने अगला लाइन वही लिखा है, तो पुराणों का को इन्होंने नकारा था, मूर्ति पूजा के खिलाफ थे, शायद आप इसको ऐसे समझ सकते हैं, इसीलिए पुराण को नकार दिया था इन्होंने। अब देखिए आर्य समाज ने एक आंदोलन चलाया जिसको हम लोग शुद्धि आंदोलन कहते हैं। शुद्धि आंदोलन चलाया था आर्य समाज ने, बहुत महत्वपूर्ण है यह। शुद्धि आंदोलन का क्या कॉन्सेप्ट है, क्या इस, इसकी विशेषता रही, इसको समझिए आप। शुद्धि आंदोलन पूछा जाता है कि किस संस्था ने चलाया था, तो आर्य समाज ने चलाया था। और शुद्धि आंदोलन का अर्थ क्या है, ऐसे बहुत सारे लोग थे जो हिंदू धर्म को छोड़कर अन्य धर्मों को, अन्य धर्मों को स्वीकार कर चुके थे, अन्य धर्म में कन्वर्ट हो चुके थे। ये जो रिलीजियस कन्वर्जन का काम है ये भारत में बहुत ज़्यादा होता रहा है, पहले भी हुआ है। जैसे कि हमने देखा 1813 ईस्वी में ईसाइयों का भारत में आगमन होता है, तो आगमन क्यों होता है, वाई? उसका उद्देश्य यह था कि जो भारतीय लोग हैं उनको कन्वर्ट किया जाए, धर्म, धार्मिक रूप से उनको ईसाई बनाया जाए। और खासकर जो आदिवासी क्षेत्र था, जो पहाड़ी एरिया था, आदिवासियों के साथ एक समस्या यह थी कि उनका कोई एक व्यवस्थित धर्म नहीं था उस समय, एक संगठित धर्म नहीं था। और संगठित धर्म नहीं होने की वजह से एक ऐसा वोलेटाइल ग्रुप था जिसको आसानी से कन्वर्ट किया जा सकता था। और यही कारण है कि ईसाइयों ने जो सबसे अधिक टारगेट किया वह किसको किया, तो आदिवासियों को किया। आप चले जाइए जो ट्राइबल एरियाज है उसमें ईसाई धर्म आज भी बहुत प्रचलित धर्म है, जो भी आप ट्राइबल एरियाज देखिएगा।
तो ये प्रवेश जो है, ईसाइयों का जो प्रवेश हुआ था, फिर आप मुसलमानों का देखिए, मुसलमान जो भारत आए थे तो भारत में एक सामाजिक व्यवस्था उन्होंने जो स्थापित किया था, उसमें कन्वर्जन भी एक बहुत बड़ा तरीका था कि इस्लाम को मजबूत किया जाए। इस्लाम मजबूत कैसे होगा? इस्लाम जब तक लोग स्वीकार नहीं करेंगे, संख्या बल नहीं बढ़ेगा, तब तक उसका विस्तार क्षेत्र का नहीं हो सकता है। और इस्लाम ने भी इसी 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 तरीके का उपयोग किया, इसी हथियार का उपयोग किया, that is conversion. वो धर्म को धार्मिक रूप से लोगों को बदलते थे और अपने धर्म में लोगों को प्रवेश कराते थे। और यही कारण है जब हम लोग कश्मीर का इतिहास अभी देखिए, कश्मीर फाइल्स फिल्म बना है, मैं भी इस पर चाह रहा था कि कुछ आपको जानकारी दूं कश्मीर के इतिहास के बारे में, समय के अभाव की वजह से नहीं दे पाया हूं, लेकिन मैंने इस चीज़ को बहुत तैयार किया है। पूरे कश्मीर के इतिहास को मैं आपके सामने एक बार लाना चाहता हूं ताकि आप इतिहा-, इतिहास के दृष्टिकोण से कश्मीर को समझिए। तो कश्मीर में भी समस्या क्या थी? कश्मीर की जो समस्या थी वो यही थी, कन्वर्जन की समस्या थी, और कन्वर्ट करके मुसलमान बनाए जाने का ही प्रयास था। यही वजह था कि वहाँ के जो मूलवासी थे, जो कश्मीरी पंडित थे, उनको कहीं ना कहीं वहाँ से जाना पड़ा, पलायन करना पड़ा, उनको भगाया गया वहाँ से। तो जो भी घटनाएं हुई थी, तो ये था इस्लाम के प्रसार की जो नीति थी, ईसाइयों के प्रसार की जो नीति थी, तो ये था। तो शुद्धि आंदोलन जो चलाया गया था आर्य समाज के द्वारा, यह प्रयास था कि जो लोग कन्वर्ट हो गए हैं किसी और धर्म में, उनको पुनः वापस हिंदू धर्म में लाया जाए। तो पुनः हिंदू धर्म में वापस लाने का ही ये आंदोलन था, शुद्धि आंदोलन, जो कि आर्य समाज ने और दयानंद सरस्वती ने चलाया था। तो बहुत महत्वपूर्ण ये बिंदु है, सवाल पूछे जा सकते हैं, पूछे गए हैं। अब देखिए, इन्होंने यानी कि दयानंद सरस्वती ने स्वदेशी और हिंदी पर बल दिया। स्वदेशी शब्द जो है, सबसे पहले समझिए कि यही एक संगठन था, यही एक संगठन था जिसने इस दोनों बिंदु पर बल दिया था। स्वदेशी पर भी बल दिया कि स्वदेशी होना चाहिए, सब कुछ स्वदेशी हो, हमारा कानून, प्रशासन, प्रशासन हर चीज स्वदेशी होना चाहिए। और हिंदी का समर्थन इन्होंने किया था। देखिए, ये जो दौर है उन्नीसवीं शताब्दी का जो दौर है, यह औपनिवेशिक काल है और भारत में अंग्रेजों का विस्तार का काल है। और अंग्रेजों के विस्तार का काल का मतलब है अंग्रेजी के विस्तार का काल है। और जब भाषा का प्रवेश होता है तो वह कहीं ना कहीं आपकी संस्कृति, हमारी संस्कृति को ठेस पहुंचाता है और उसको रोंदते हुए वह आगे बढ़ता है। तो जो सांस्कृतिक पतन का दौर चल रहा था भारत में, और जो अंग्रेजी का, अंग्रेजी बात भारत में प्रवेश कर चुका था, इंग्लिश का प्रवेश हो रहा था, उसके खिलाफ ये सारे आंदोलन थे। अंग्रेजों के खिलाफ सारे आंदोलन थे। और अंग्रेजों के खिलाफ होने के वजह से इसका दो तरीका था, एक कि अंग्रेज का तो विरोध करना ही करना है, लेकिन जो हमारी सामाजिक बुराइयां हैं उसको भी दूर करना है ताकि हम मजबूत हो सके, हम एक, ए, एक हमारा जो है वो हम लोग एकत्रित हो हो सके, एकीकरण हो सके, ताकि हम बहुत आसानी से अंग्रेजों का सामना कर सके। तो यहाँ पर जो हिंदी पर बल देने का प्रयास था या स्वदेशी पर बल देने का प्रयास था, ये वास्तव में जो ब्रिटिश नीतियाँ थी, ब्रिटिश जो कल्चर था जो भारत में प्रवेश हो रहा था, उसके विरोध का यह प्रयास था। आर्य समाज के द्वारा जो ब्रिटिश कल्चर था, जो ब्रिटिश संस्कृति का प्रवेश हो रहा था, भाषागत रूप से अंग्रेजी का प्रवेश हो रहा था और स्वदेशी का मतलब है कि जो विदेशी प्रवेश हो रहा था, उन दोनों चीजों का विरोध आर्य समाज ने किया था। और स्वदेशी तथा हिंदी का समर्थन करने वाला प्रथम संगठन था ये आर्य समाज। देखिए महत्वपूर्ण तथ्य है, इसको समझिए आप। आर्य समाज ने जो नारा दिया वो भी महत्वपूर्ण है, भारत भारतीयों के लिए है। देखिए बहुत महत्वपूर्ण है, भारत भारतीयों के लिए है, यह नारा दिया था किसने? आर्य समाज ने। भारत भारतीयों का है, इसका मतलब तो एकदम एकदम स्पष्ट है, आप समझ ही रहे हैं कि जो विदेशी आए थे भारत में, जो विदेशी प्रवेश किए थे, खासकर जब अंग्रेजों का काल है, अंग्रेजों के बारे में बात कर रहे हैं, तो इसका इन्होंने विरोध किया था। भारत भारतीयों के लिए यानी कि ब्रिटिशर्स के लिए नहीं है, या विदेशी जो भी कंपनियाँ आई भारत में शासन करने के लिए उसकी नहीं है, ये कहना था। गौरक्षा आंदोलन चलाया, गौरक्षा आंदोलन चलाया, गौरक्षा समिति का गठन किया था आर्य समाज ने। गौरक्षा आंदोलन का उद्देश्य क्या था? तो गाय की रक्षा करना। देखिए गाय की रक्षा, गाय का जो महत्व है वेदों में भी वर्णित किया गया है। अगर वेद को आप जानते हैं, समझते हैं, पढ़ते हैं और इतिहास के छात्र रहे हैं, जब हम प्राचीन भारत करेंगे तो आपको हम वेदों से भी अवगत कराएँगे, पुराणों से भी अवगत कराएँगे, महाकाव्यों से भी अवगत कराएँगे, धार्मिक ग्रंथ के बारे में विस्तार से समझाएँगे, सभी धर्म के बारे में बताएँगे, कैसे ब्राह्मण धर्म का उदय हुआ, कहाँ से विस्तार हुआ, उसके बाद कैसे इस्लाम का उदय हुआ, विस्तार, ईसाई, सभी मैं सभी बिंदुओं पर मैं बात करूँगा आपसे प्राचीन काल में। तो वैदिक दृष्टिकोण से, वैदिक काल के दृष्टिकोण से या धार्मिक दृष्टिकोण से हिंदुओं के लिए गाय एक महत्वपूर्ण जीव रहा है और इसका एक धार्मिक महत्व रहा है, सामाजिक के साथ साथ एक धार्मिक महत्व भी बनाया गया है गाय का। तो इसीलिए इसको, इसकी रक्षा करने की का अर्थ था कि हिंदू समाज की रक्षा, हिंदुत्व की रक्षा। तो गौ रक्षा आंदोलन इन्होंने चलाया था आर्य समाज ने। यह अपने आप में एक अनोखा आंदोलन था और इसको बनाने के लिए, इसको चलाने के लिए एक समिति भी बनाई गई थी, गौरक्षा समिति बनाई गई थी। दयानंद ने, दयानंद सरस्वती ने शूद्रों और स्त्री को वेद पढ़ने पर बल दिया था कि शूद्र, देखिए समाज जो जाति व्यवस्था में बटा हुआ था, जातिगत रूप से वर्गीकृत था, उस व्यवस्था को तोड़ने का यह प्रयास था कि जो शूद्र थे, जो सबसे नीचे तबके के लोग थे समाज के, उनको जो वंचित लोग थे, जो दलित थे, उनको कहा गया कि आप भी वेद पढ़िए, आपको भी अधिकार है वेद पढ़ने का। महिलाओं को जो सम्मान नहीं मिलता था, और हमने देखा है कि पिछले जो प्रार्थना समाज हो या ब्रह्म समाज हो, उसमें क्या प्रयास था, महिलाओं को सम्मान दिलाने का प्रयास था, महिलाओं को सामाजिक व्यवस्था में एक स्थान दिलाने का प्रयास था। तो वह प्रयास यहाँ भी जारी है, क्योंकि महिलाओं की स्थिति बहुत दयनीय थी भारत में, भारतीय समाज में, और बहुत धीरे धीरे प्रयास हुए हैं। अब तो बहुत अच्छी स्थिति में है। नारी सशक्तिकरण के लिए भारत सरकार कई तरह के, कई तरह के कानून लाए हैं, कई तरह की योजनाएँ हैं। तो यह प्रयास लगातार चल रहा है और अभी भी प्रयास और करने की आवश्यकता है।
तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि उस समय की स्थिति क्या होगी। तो शूद्रों और स्त्री की जो स्थिति थी समाज में, वो बहुत खराब स्थिति थी, बहुत दयनीय स्थिति थी। और इन लोगों के लिए दयानंद सरस्वती ने वेदों को पढ़ने का एक प्रबंध किया, उपाय बताया कि आप वेद को पढ़िए ताकि सामाजिक जो हैता है, जो दृष्टिकोण आपके प्रति रखा जाता है नीचे नीचे का, उसको आप अपग्रेड कर सकते हैं। ऊंचे शिक्षा प्राप्त करने पर बल दिया इन्होंने कि शिक्षा जो है वो हायर लेवल की एजुकेशन लोगों को मिलना चाहिए ताकि लोग समझ सके व्यवस्था को। उसके बाद यज्ञोपवीत धारण करने के लिए भी इन्होंने बल दिया था कि भाई शूद्र और स्त्री जो है वो यज्ञोपवीत भी धारण कर सकते हैं। इसको एक एक धार्मिक सिंबल माना जाता है जो कि सब लोग धारण नहीं कर सकते हैं। तो ये जो जाति विभेद था इसको समाप्त करने का ये सब प्रयास था किसके द्वारा? आर्य समाज के द्वारा। अठारह ईस्वी में आर्य समाज ने पाखंड खंडनी पताका लहराया था। यह भी बहुत महत्वपूर्ण है, ये सवाल भी पूछा गया है कई बार पा, पाखंड खंडनी पताका किसने लहराया था? तो अगर संस्था का नाम आएगा तो आर्य समाज, व्यक्ति का नाम आएगा तो दयानंद सरस्वती। कब? अठारह सौ तिरसठ अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में। ये बहुत पहले की घटना है, ये ध्यान रखेंगे आप। देखिए अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में ही पाखंड खंडनी पताका लहरा दिया गया था। तो इसके अंतर्गत क्या किया, क्यों पाखंड खंडनी खंडनी का पाखंड का मतलब क्या है? जो रूढ़िवादिता है, जो झूठ है, जो फ्रेब है समाज में, उन चीजों के खिलाफ एक ये मुहिम था। पाखंड, जो भी पाखंड होता है, जो रूढ़िवादिता है समाज में, जो झूठ का एक बाजार है, उसको खंडित करने के लिए अठारह सौ तिरसठ ईस्वी में यह प्रयास किया गया था। तो यह मुख्य रूप से दयानंद सरस्वती का व्यक्तिगत प्रयास था, क्योंकि आर्य समाज की स्थापना अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में होती है। अब देखिए, दयानंद सरस्वती ने एक पुस्तक में इन सभी चीजों को वर्णित किया, सभी चीजों को संकलित किया। उस पुस्तक का नाम था सत्यार्थ प्रकाश। यह सवाल भी कई बार पूछा गया है कि सत्यार्थ प्रकाश के रचयिता कौन थे, तो दयानंद सरस्वती थे। सत्यार्थ सत्यार्थ प्रकाश का संबंध किस संगठन से है, किस संस्था से है, तो आर्य समाज से है, यह आपको ध्यान रखना है। उसके बाद लाला लाजपत राय, बाल गंगाधर तिलक और गोपाल कृष्ण गोखले, ये तीन ऐसे महत्वपूर्ण राष्ट्रीय नेता थे, राष्ट्रीय आंदोलन के प्रणेता थे जो आर्य समाज से प्रभावित थे और आर्य समाज में रहते हुए इन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन को नेतृत्व दिया था। तो लाल, बाल और गोखले, ये तीन व्यक्ति जो आर्य समाज से जुड़े हुए थे और राष्ट्रीय आंदोलन को बहुत आगे ले गया था। दयानंद सरस्वती ने जो विचार रखे थे कि बुरे से बुरा देशी राज्य अच्छे विदेशी राज्य से अच्छा होता है। देखिए बहुत महत्वपूर्ण है, दयानंद सरस्वती का यह कथन पूछा हुआ भी है कि बुरे से बुरे बुरे से बुरा देशी राज्य, अगर देशी राज्य यानी कि स्वशासन है आपका, वो कितना भी खराब है, वह अच्छे से अच्छा विदेशी शासन से अच्छा है। यानी कि कहने का ये मतलब है कि भारत का जो अपनी, भारत की जो अपनी व्यवस्था है, भारत की जो अपनी संस्कृति है, भारत का जो स्वदेशी है, वह जो है कितना भी अच्छा विदेशी हो उससे यह बेहतर होगा, चाहे वो खराब भी क्यों ना हो। तो यह विचार था दयानंद सरस्वती का। वैलेंटाइन सिरोल जो एक अंग्रेज अधिकारी थे, ध्यान रखेंगे कहीं कहीं सिरोल की चिरोल भी लिखा गया है।
तो वैलेंटाइन सिरोल जो थे उन्होंने कहा था कि आर्य समाज जो है वो क्या है, भारतीय अशांत, भारतीय अशांति का जनक है। भारतीय अशांति का जनक इन्होंने इसलिए कहा था क्योंकि भारत के, भारतीय समाज में, भारत में, संपूर्ण देश में, भारत के सभी वर्गों में एक आंदोलन पैदा करने का काम किया था आर्य समाज ने। और इस आंदोलन का जो भय था वो सबसे अधिक किसे था, तो ब्रिटिशर्स को था, अंग्रेजों को था, क्योंकि यह सारी व्यवस्था, यह सारा प्रयास अंग्रेजों के खिलाफ था, उपनिवेश के खिलाफ था। तो इसीलिए वैलेंटाइन सिरोल ने इसे कहा था कि भारतीय अशांति का जनक है कौन, यही व्यवस्था यानी कि आर्य समाज या दयानंद सरस्वती। तो इसने कहा था, यह सवाल भी पूछा गया, व्यक्ति का नाम पूछा गया है। दयानंद सरस्वती के सहयोगी लाला हंसराज थे। लाला हंसराज बहुत फेमस व्यक्ति थे, ये इनके मित्र थे, सहयोगी थे। इन्होंने अठारह सौ छियासी ईस्वी में दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल, यही है डीएवी, दयानंद एंग्लो वैदिक स्कूल लाहौर में स्थापित किया था। सवाल पूछे जाते हैं, मैंने पहले भी जिक्र किया था। लाहौर में ही मुख्यालय भी शिफ्ट किया गया था 77 में। 86 में डीएवी की स्थापना की गई थी लाहौर में। अब देखिए, इनके ही एक मित्र थे स्वामी श्रद्धानंद। स्वामी श्रद्धानंद भी दयानंद सरस्वती के सहयोगी रहे और बाद में ये आर्य समाज से जुड़े, आर्य समाज को आगे भी बढ़ाया था। तो श्रद्धानंद ने 1902 ईस्वी में कांगड़ी, कांगड़ी कहाँ है, देहरादून के पास है, तो कांगड़ी में गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। तो गुरुकुल कांगड़ी विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। इसकी जो विचारधारा थी इस विश्वविद्यालय की, वह भी आर्य समाज से मिलती जुलती थी, आर्य समाज पर ही आधारित थी। तो, तो दोस्तों, आर्य समाज के जो महत्वपूर्ण बिंदु हैं परीक्षा के दृष्टिकोण से, वह मैंने आज आपको करवाया है। हम लगातार कर रहे हैं 19वीं शताब्दी में भारत में सामाजिक धार्मिक आंदोलन, तो आगे भी हम इसको भी जारी रखेंगे ताकि यह चैप्टर अच्छे से आप समझ जाएं और इसका नोट्स भी आप जरूर बनाइए। संभव हो तो बोर्ड से उतार कर कॉपी में इसको लिखते जाइए, संपूर्ण नोट्स तैयार हो जाएगा, फिर आपको दोबारा मेहनत करने की आवश्यकता नहीं होगी। इसको सिर्फ रिवीजन करके जाएंगे, आस-, आसानी से आप सवाल बना पाएंगे। तो देखते रहिए हाइप क्लासेस और वीडियोज को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो धन्यवाद।